जय हिंद प्यारे दोस्तों, press council of India Delhi में बारहवीं पास वालों के लिए पक्की सरकारी नौकरी आउट हुई है। जी हां, आपने सही सुना। अगर आप दिल्ली में CentralGovernment की बारहवीं पास की पक्की सरकारी नौकरी सर्च कर रहे हैं तो ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आया हूं, क्योंकि वैकेंसी नोटिस आउट हो चुका है। ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, वो भी पक्की सरकारी नौकरी है। सबसे बढ़िया बात यह है दोस्तों कि ये फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इसमें कोई एक्सपीरियंस वगैरह मांगा गया हो। तो आज की वीडियो से बात करेंगे आपको अप्लाई कैसे करना, salary पैकेज, एज क्राइटेरिया, जितनी बातें एडवर्टाइज बताएंगे सारी अपनी वीडियो में कवर अप करेंगे। अपने चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर कर देना। तो बेसिकली दोस्तों, प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का नाम आपने जरूर सुना होगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एक अथॉरिटी है, डिपार्टमेंट है। इसमें वैकेंसी नोटिस आउट हुआ है, प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगी दिल्ली में। इसमें बेसिकली दोस्तों दो टाइप के अलग-अलग पोस्ट की बात करें तो असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की पोस्ट है और एक स्टेनोग्राफर की पोस्ट है। अब देखिए समझते हैं कौन-कौन सी पोस्ट में क्या-क्या चीजें मांगी गई है। अच्छी तरीके से वीडियो को देखना, समझना, उसके बाद आप अप्लाई कर देना। स्टेनोग्राफर की जो पोस्ट हुई है वो ग्रुप डी की पोस्ट है। इसमें बेसिकली 12th पास मांगा गया है, लेवल 4 कहेंगे salary होनी चाहिए, 18 से 27 साल एज होनी चाहिए। लेवल 4 की जो salary बनती है आपकी 45 से 50 हजार लगते ही salary बनती है। अब अगर आपको एज में रिलैक्सेशन चाहिए तो एससी एसटी कैंडिडेट वालों को 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी कैंडिडेट वालों को 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। इसी के साथ साथ अगली जो पोस्ट है हमारी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की है। ये जो वैकेंसी है इसमें ग्रेजुएट मांगा है, आपने किसी भी फील्ड से ग्रेजुएशन की हुई है तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे। उसी के साथ साथ salary की बात करो तो लेवल 6 के अगेंस्ट salary मिलेगी, जो लगते ही आपकी 60 से पैंसठ हजार salary रहेगी और इसमें 20 साल से 30 साल तक के सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और as per government of India rule सारे एज रिलैक्सेशन में मिलते हैं, जैसे कि मैंने बताया एससी एसटी कैंडिडेट वालों को 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी कैंडिडेट वालों को 3 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। इसी के साथ साथ समझते हैं अप्लाई करने के कितने चार्जेस देने होंगे। तो एससी, एसटी और वुमेन कैंडिडेट के लिए फीस एग्जेम्प्टेड, आप फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। जनरल और ओबीसी वालों को 100 रुपए देने होंगे अप्लाई करने के। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसका प्रिंट आउट निकालना, उसके साथ अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं और वो आपको एक लिफाफे में पैक करके सेंड करने होंगे। The secretary press council of India, Suchna Bhavan 8 CGO complex, Lodhi road, New Delhi 110003। दोस्तों आपके सभी डॉक्यूमेंट्स यहां पे पहुंच जाने चाहिए 2 जुलाई 2024 से पहले पहले। बेसिकली दोस्तों ये जो एडवर्टाइजमेंट है ये 18 मई को आउट हुआ है, 18 मई को ये आउट हो चुका है और इसमें 45 डेज का इसमें लास्ट डेट निर्धारित करी गई है, तो आप उससे भी इसका अनुमान लगा सकते हैं। एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे जो एडवर्टाइजमेंट रीड आउट कर लेना जाके, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपकी फर्दर क्लैरिफिकेशन के लिए। पक्की सरकारी नौकरी है, कॉन्ट्रैक्चुअल का पंगा इसमें बिल्कुल भी नहीं है। तो वीडियो कैसे लगी आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं। थैंक यू सो मच दोस्तों फॉर वाचिंग माय वीडियोस।